Good morning all of you. हम हमारा इतिहास का पहला पेपर पढ़ रहे हैं बीए और बीएड क्लास। दोनों में ये फ़र्स्ट पेपर चलता है आपका, दोनों में सेम ही कोर्स है। और अभी हम पढ़ रहे थे हमारे पुरातात्विक स्रोत। आप पुरातात्विक स्रोत में जो हमारे पाँच प्रकार थे, उसमें हम ने कल दो प्रकार पढ़े थे, हमारे अवशेष और अभिलेख। आज हम इसका नेक्स्ट प्रकार पढ़ेंगे, जिसमें सिक्के और मुद्राएँ हैं। सिक्के और मुद्राएँ भी हमारे पुरातात्विक इतिहास को बताने के लिए प्रमुख स्रोत है, प्रमुख सोर्स है। एक्सकेवेशनल जो हमारा पार्ट है, यानी पुरातात्विक जो सोर्स है, उसके लिए महत्वपूर्ण होते हैं सिक्के और मुद्राएँ। ये भी हमारे इतिहास के लिए महत्वपूर्ण जानकारी देते हैं। सिक्के हैं, मोहरें हैं, मुद्राएँ हैं, इन पर किसी न किसी शासक के नाम होते हैं लिखे हुए, तिथियाँ लिखी हुई होती है, तारीख लिखी हुई होती है, डेट, चित्र होते हैं उन पर बने हुए, वंश परंपरा के आधार पर अलग अलग प्रकार के सिक्के होते हैं। उनका धर्म भी इस, इन सिक्कों से, इन मुद्राओं से पता चलता है। और उन्होंने कौन कौन से युद्ध आदि जीते हैं, गौरवपूर्ण कार्य किए हैं, और उस समय कैसी कला थी, शासक की रुचि कैसी थी, कैसा इंटरेस्ट था उसका, वो सारी जानकारी हमें इन सिक्कों और मुद्राओं से, मोहरों से प्राप्त होती है। अब उदाहरण के रूप में बात करें अगर हम, तो गुप्तकालीन जो सिक्के थे उनसे हमें अनेक प्रकार की महत्वपूर्ण सूचनाएँ, जानकारी प्राप्त होती है। उस समय सिक्के भी अधिक प्राप्त हुए थे। समुद्रगुप्त के वीणावादक व्याघ्र निहंता सिक्के, उनकी संगीत के प्रति, यानी कि किसी भी व्याघ्र को मारा नहीं जाए, उसको छोड़ दिया जाए, और इस और संगीत वीणा बजाते हुए के जो सिक्के प्राप्त हुए हैं उन्हें, उससे पता चलता है कि उनकी संगीत के प्रति रुचि थी और शौर्य को प्रदर्शित करते थे कि जो निहंता यानी बिना किसी कारण से किसी को मारना नहीं, इस प्रकार से। इसमें दो सिक्कों के आपके चित्र भी दिखाए गए हैं, जिसमें पहले सिक्के पर नहपान का चित्र है, दूसरे सिक्के पर समुद्रगुप्त वीणा बजाते हुए दिखाए गए हैं। इसी प्रकार कुमार गुप्त के कार्तिकेय प्रकार के सिक्के और शैव अनुयायी, यानी कि वो कार्तिकेय के सिक्के बनाए उन्होंने, कुमार गुप्त ने, इससे पता चलता है कि वो शैव धर्म को मानने वाले थे, शैव अनुयायी थे। सिक्कों से शासकों के राज्य विस्तार, आर्थिक स्तर, धार्मिक विश्वास, कला, विदेशी व्यापार आदि की हमें जानकारी मिलती है। सबसे पहले प्राप्त होने वाले सिक्के चांदी और तांबे के थे, जिन पर केवल चित्र हुआ करते थे। प्रारंभिक जो सिक्के, जिन्हें हम पंचमार्क सिक्के भी कह सकते हैं और इन्हें हम आहत सिक्के भी कह सकते हैं। मौर्य काल के बाद की बात करें अगर हम, तो हिंद यूनानी शासकों ने लेख युक्त मुद्रा प्रारंभ की, यानी पहले सिर्फ़ चित्र होते थे, अब धीरे धीरे इन सिक्कों पर, इन मुद्राओं पर क्या लिखा जाने लगा, लेख या नाम आदि भी लिखा जाने लगा। कुषाणों के समय स्वर्ण और तांबे के सिक्के चलाए जा रहे, जाने लगे थे, ये भी प्रचलन में आ चुके थे। और जैसे ही गुप्त काल आया तो उस समय सोने और चांदी की मुद्राओं का प्रचलन भी था, यानी अलग अलग समय में अलग अलग प्रकार के धातुओं के सिक्के बनने लगे थे। और इस गुप्त काल के समय ही राजाओं के नाम, उनके राज्य चिन्ह, जो भी उनके झंडे आदि में, फ्लैग में जो जो उनका चिन्ह होता था, धर्म चिन्ह और तिथियाँ अंकित होती थी। कुछ विशेष घटनाओं की जानकारी भी हमें इन सिक्कों से मिलती है। जैसे अगर हम बात करें, समुद्रगुप्त के सिक्के जो थे उन पर अश्व और यूप के चिन्ह हैं, जिससे पता चलता है कि उन्होंने अश्वमेघ का यज्ञ आदि किया, उसका पराक्रम लिखा हुआ है और अश्वमेघ यज्ञ की जानकारी हमें मिलती है। और इसी प्रकार वीणा बजाता हुआ जो चित्र अभी देखा ही था हमने, उसके आधार पर भी हमें उसकी जानकारी मिलती है। बयाना जो कि राजस्थान में है और जागल थम्बी जो नासिक में है, वहाँ पर अनेक प्रकार के सिक्के ढेरों सारे, बहुत सारे मिले हैं। और जो जोगल थम्बी जो स्थान नासिक में है, वहाँ की जो सिक्के हैं उसमें शक सातवाहन के संघर्ष की जानकारी कि शक और सातवाहन आपस में युद्ध हुआ था, उनकी जानकारी हमें मिलती है। गौतमी पुत्र के शकों के सिक्कों को अपना नाम अंकित करवाया और सिक्के जारी किए। गौतमी पुत्र सातकर्णी ने भी अपने सिक्के चलाए थे उस समय और नाम लिखवाया था। सिक्कों के साथ मोहरें भी उस समय प्रचलित थी। इन पर राजाओं के नाम, सामंतों के, पदाधिकारी के उनके नाम, व्यापारी, व्यक्ति विशेष के हस्ताक्षर और नाम होते थे। और इसी प्रकार बसाड़ जो कि प्राचीन वैशाली क्षेत्र में आता था, वहाँ दो सौ चौहत्तर मिट्टी की मोहरें भी प्राप्त हुई है। अब इन सिक्कों से जो जानकारी प्राप्त होती है, उन जानकारियों के आधार पर हम कह सकते हैं इसमें तिथि क्रम होता है, डेट वगैरह जो डिसाइड की हुई होती है उस समय की, वो लिखी हुई होती है। धार्मिक विश्वास की जानकारी हमें प्राप्त होती है, यानी उनका रिलीजन कैसा था, किसमें वो बिलीव करते थे, रिलीजन बिलीव, उसका भी हमें पता चलता है। उनकी कला पर भी प्रकाश डाला जाता है कि वो कैसे आर्ट एंड क्राफ्ट को जानते थे, कैसे चित्र बनते थे। व्यापार और आर्थिक स्तर की भी जानकारी इन सिक्कों से मिलती है। जो उनका ट्रेड था, जो उनका इकोनॉमिक इकोनॉमिकल स्टेटस था, उसकी जानकारी भी हमें इन सिक्कों से मिलती है। साम्राज्य की सीमाओं का ज्ञान भी हमें इससे प्राप्त होता है। और नवीन तथ्य, जो नए नए फैक्ट्स हैं, उनका उद्घाटन भी हमें इन सिक्कों से, मुद्राओं से, मोहरों से मिलता है। शासक या राजा जिनकी अलग अलग प्रकार की रुचियाँ होती थी, अलग अलग प्रकार के इंटरेस्ट होते थे, कि किस विषय में थे तो वो सभी सिक्कों के द्वारा प्रदर्शित हो जाते थे। इस प्रकार सिक्के और मुद्राएँ और मोहरें हमारे इतिहास की जानकारी को प्रदान करने में महत्वपूर्ण एक साधन है, जो हमें समय समय पर हमारे पुराने इतिहास की, नवीन इतिहास की जानकारी देते हैं और समय परिवर्तन के साथ इन सिक्कों की खोज आदि भी की जाती है और ये ढूंढे भी जाते हैं। Thank you.